देखिए, मैंने सीबीआई के साथ एक्साइज पॉलिसी के मामले में हर जांच में सहयोग किया है, हर तरह की उनकी पूछताछ में सहयोग किया है। लेकिन इस वक्त दिल्ली के लिए ये बहुत क्रूशियल समय है, क्योंकि दिल्ली का अगला एक साल का बजट अभी मैं तैयार कर रहा हूँ और फाइनल स्टेज पे है बजट की सारी तैयारी। फरवरी के एंड तक मुझको वो तैयार करके सेंट्रल Government को भेजना है। तो इसीलिए मैंने सीबीआई के ऑफिसर्स को रिक्वेस्ट किया है कि भाई आपकी हर पूछताछ में मैंने सहयोग किया है, मैं आगे भी करूंगा, लेकिन फिलहाल मेरा डे टू डे मैं दिन रात एक करके बजट को फाइनलाइज कर रहा हूं और किसी भी वित्त मंत्री के लिए जब बजट फाइनल हो रहा होता है तो उसको दिन रात एक करके काम करना होता है। तो मैंने उनसे यही रिक्वेस्ट किया कि बजट की एक हफ्ता पाँच दिन ये फरवरी के एंड में मुझे फिर से बुला लें, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद मुझे कभी भी बुला लें, मैं सारे सवालों के जवाब दूंगा। एक्साइज पॉलिसी पे मेरे पास सारे सवालों के जवाब हैं, लेकिन अभी बजट की प्रोसेस को डिरेल ना करें। मुझे पूरी आशंका थी कि ये गिरफ्तार करेंगे, इसीलिए मैंने इनसे रिक्वेस्ट किया है कि भाई मैं एक बार बजट फाइनल कर लूं, अगर आपको BJP के कहने पर गिरफ्तारी करना है तो उसके बाद कर लेना।
देखिए, बजट एक बहाना है, शराब घोटाले को छुपाना है, इसलिए इन्वेस्टिगेशन को इन्फ्लुएंस करवाना है और रोड़ा अटकाना है। और इसी के तहत आज Manish Sisodia ने ये कहा है कि वो बजट में व्यस्त होने के कारण सीबीआई के पास जांच में शामिल होने के लिए नहीं जा पाएंगे। मैं तो उनसे पूछना चाहता हूं, यदि छुपाने वाली कोई बात नहीं है, यदि कोई घोटाला नहीं हुआ है, यदि आप मासूम हैं, तो जांच के साथ सहयोग क्यों नहीं करते? शुरुआती दौर से पहले विक्टिमहुड कार्ड खेलना, फिर मामले को डाइवर्ट करना, किसी भी सवाल का शराब घोटाले पर जवाब न देना, जांच को प्रभावित करने के लिए अलग-अलग हथकंडे अपनाना, और अब बहानेबाजी पर उतर आई है aam aadmi party. और फिर केजरीवाल जी कहते हैं कोई घोटाला नहीं हुआ। यदि घोटाला, घोटाला नहीं हुआ था तो क्यों आपने पुरानी पॉलिसी को वापस लाया और नई पॉलिसी हटा दी? क्यों आपने आरटीआई में कहा ढाई हजार करोड़ का नुकसान हुआ है? और जिस प्रकार से बड़ा मुनाफा कराया गया और ये सारी चीजें अरविंद केजरीवाल के इशारे पे हुई, इसके भी प्रमाण सामने आ चुके हैं। और ये सारा घोटाले का पैसा चुनाव में इस्तेमाल हुआ। इन तमाम सवालों से भागने के लिए, छिपने के लिए आज Manish Sisodia फिर से एक बहाना बना रहे हैं।